Plastids जो हैं ये सेल ऑर्गेनेल्स हैं और plastids जो हैं कई रूप में मिलते हैं, कई तरह के plastids होते हैं सेल के अंदर, प्लांट सेल में, और ये स्ट्रिक्टली प्लांट सेल में पाए जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट प्लास्टिड जो है वो क्लोरोप्लास्ट होते हैं। क्लोरोप्लास्ट जो कि डबल मेम्ब्रेन से सराउंडेड होते हैं और ये डबल मेम्ब्रेन सराउंड करते हैं और इनके अंदर एक स्पेस पाया जाएगा दोनों मेम्ब्रेन को के अंदर, जिनको कहा जाएगा स्ट्रोमा। स्ट्रोमा में थाइलेक्वाइड्स पाए जाएंगे और थाइलेक्वाइड्स में क्लोरोफिल पाया जाएगा। क्लोरोफिल का फंक्शन है लाइट की एनर्जी को कैच करेगा और उस एनर्जी को कैच करके लाइट एनर्जी को वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, चेंज करेगा। और भी तरह के जो क्लोरोप्लास्ट हैं, जैसे दूसरे तरह के जो क्लोरोप्लास्ट होंगे उनको क्रोमोप्लास्ट भी कहेंगे, लेकिन इनका फंक्शन जो है फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, ये दूसरा फंक्शन करते हैं। ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को ये कलर देते हैं। येलो कलर के हम बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को देखते हैं कि येलो कलर है, ऑरेंज कलर है, रेड कलर है, तो इनका काम कलर देना है बच्चों, और इनका काम एंटीऑक्सीडेंट का भी होता है। फोटोसिंथेसिस तो नहीं करेंगे, लेकिन प्लांट्स को और बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत है। ये अमीनो एसिड की सिंथेसिस करेंगे, फैटी एसिड्स और लिपिड्स की सिंथेसिस करेंगे, ये प्लांट हार्मोन्स बनाएंगे, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट, ये विटामिन्स की सिंथेसिस करेंगे, और भी बहुत सारे सिंथेसिस के इनके काम हैं। लेकिन इनके अंदर थाइलेक्वाइड नहीं पाया जाएगा, थाइलेक्वाइड नहीं पाया जाएगा मतलब क्लोरोफिल नहीं पाया जाएगा और नहीं फोटोसिंथेटिक अपरेटस पाया जाएगा। तो ये जो ल्यूकोप्लास्ट है, ल्यूकास के मतलब होता है कलरलेस, वाइट, तो ये अपने अंदर स्टार्च और लिपिड्स को स्टोर करते हैं। ये जितने plastids हैं सबके अंदर एक ही तरह का जीनोम पाया जाएगा। जैसे आप जो जीनोम क्लोरोप्लास्ट में देखते हैं, जो डीएनए, वो सेम जीनोम क्रोमोप्लास्ट में पाया जाएगा और ल्यूकोप्लास्ट में भी पाया जाएगा।